Hello everyone, a very warm welcome to all on Knowledge Sky channel और मैं हूं आपका दोस्त अंबर तिवारी और रात ग्यारह बजे वाली क्लास है जो कि आप सभी को मिल रही है। और ये यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जाम को डेडिकेट करके हमने एक सिलेब कोर्स जो है स्टार्ट किया है, वो भी कम्प्लीटली फ्री आप सभी के लिए, जिसमें हम डेली डिस्कस करते हैं आप सभी के साथ एडिटोरियल बेस्ड, एडिटोरियल बेस्ड एक आर्टिकल को और उसके एस्पेक्ट्स को जो कि आपको हेल्प करेगा आपके प्रीलिम्स के क्वेश्चंस में as well as for essay writing and interview examination. So ये जो क्लासेस हैं आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लास हैं और यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन को क्लिक करके रखें ताकि लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन, क्लासेस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना ना भूलें, वहाँ पर हम सभी के सभी क्लासेस के हैंडआउट जो हैं वो रेगुलरली पोस्ट करते हैं, सो दैट आप वहाँ से सारे के सारे पीडीएफ कलेक्ट कर सकते हैं। सो, दोस्तों ये हमारे यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जाम के लिए स्पेशल क्लास है जिसमें हम the Hindu पिक्स को आप सभी के साथ डिस्कस करते हैं और ये फ्री कोर्स हम यूपीएससी एग्जाम्स के लिए अब लेकर आप सभी के लिए आए हैं। UPSC EPFO के लिए ऑलरेडी हमारा जो कोर्स चल रहा है जिसमें आप सभी का बहुत सारा प्यार मिल रहा है। Now here we are back with the UPSC civil service examination. So दोस्तों आज की जो बेसिकली क्लास हमारी ये एडिटोरियल पर बेस्ड है और जो एडिटोरियल था इसका टॉपिक था डेटा डेमोक्रेसी। ठीक है दोस्तों, तो डेटा डेमोक्रेसी के ऊपर ये जो आर्टिकल आया था new tryst with destiny birth of data democracy, ये एक आर्टिकल आया था और आज हम इस आर्टिकल के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। ये आर्टिकल्स के एस्पेक्ट को डिस्कस करने वाले हैं, क्या फ्यूचर कमिंग्स इस आर्टिकल के अकॉर्डिंग रहेंगी, डेटा की वैल्यू को हम देखने वाले हैं। तो देखिए बेसिकली आर्टिकल क्यों आया था, हम सभी को पता है कि रिसेंट सिनेरियो में जो वर्ल्ड चेंज हो रहा है वहाँ पर डेटा जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बन गई है। ठीक है, हमने एक स्टेटमेंट भी पढ़ा था that data is the new fuel, data is the new fuel करके हमने एक न्यू स्टेटमेंट भी पढ़ा था और ये नेशनल लीडर्स के द्वारा स्टेटमेंट दिया गया था। तो बेसिकली ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ निकल कर सामने आती है डेटा के। अब आ, हम सभी ने देखा है कि बहुत सारी कंपनीज है जैसे लाइक फेसबुक है और भी कई सारी आपकी सोशल मार्केटिंग कंपनीज़ हैं, ई कॉमर्स कंपनीज हैं जो लोगों के डेटा को चोरी कर रही हैं। ये रेगुलरली चीज़ें हमारे सामने आ रही है, मतलब डेटा को विदाउट कंसेंट जो है वो यूज़ किया जा रहा है। इससे एक गलत तरह का मिसयूज़ भी हो रहा है, एक मिसयूज़ भी हो रहा है ना, एक गलत इम्पैक्ट भी है जो सोसाइटी पर पड़ रहा है। तो बेसिकली इन सभी चीज़ों को पॉइंट करते हुए ये एक आर्टिकल लिखा गया था, काफ़ी शानदार सा आर्टिकल है ये डेटा डेमोक्रेसी। ठीक है, तो चलिए आइए आज हम इसको डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। काफ़ी अच्छे एस्पेक्ट में मैंने इसको बाइफरकेट किया है जो डेफिनेटली आपके नॉलेज को बूस्ट करेगा और अल्टीमेटली आपको सिविल सर्विस एग्जाम में ही हेल्प भी करेगा आर्टिकल। सो, देखिए बेसिकली हम सबसे पहले बात करते हैं कि व्हाट इज़ डेटा डेमोक्रेसी, जो टर्म इन्वेंट करी गई है, डिस्कवर करी गई है, डेटा डेमोक्रेसी ये है क्या। तो मैं बता दूं एक जो डेफिनेशन के अकॉर्डिंग क्या है, data democracy describe the method methodological framework of values in action that benefits the minimize minimize harm to the public और टिपिकल यूजर। तो यहाँ पर बेसिकली डेटा डेमोक्रेसी एक ऐसी मेथडोलॉजी है जो कि uh, कुछ सर्टेन uh, कुछ सर्टेन आइडियोलॉजीज देती है, कुछ सर्टेन चीज़ें कहती है जिससे भाई डेटा का जो लोगों का डेटा है उसको यूज़ प्रॉपर वे में किया जाने के लिए फोर्स करती है, साथ ही मिसयूज़ को और हार्म को जो है बचाती है। तो डेटा डेमोक्रेसी बेसिकली एक ऐसी टर्म है जो कि डेटा के मिसयूज़ को रोकती है और डेटा को जो कंसेंट के साथ ही यूज़ किया जाए इस चीज़ की तरफ ज़्यादा फोर्स करती है, क्योंकि data is the new fuel और डेटा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आज के समय में यदि हम बात करें तो। यहाँ पर बात करेंगे डेटा परमिशन की, तो जो डेटा परमिशन के लिए छः ब्लॉक बनाए गए हैं, डेटा डेमोक्रेसी के लिए सॉरी छः ब्लॉक्स बनाए गए हैं, ठीक है। डेटा डेमोक्रेसी के लिए छः इंपॉर्टेंट ब्लॉक्स बनाए गए हैं जिनमें data permission, balance business with data, data commercialization, data vision, data as a service और डेटा बैकडेक्शन, ये कुछ जो पिलर्स हैं यहाँ पर डेटा डेमोक्रेसी के लिए रखे गए हैं, डेटा डेमोक्रेसी के टर्म के लिए रखे गए हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्लाइड काफ़ी इंपॉर्टेंट फी रखती है स्लाइड, तो इसको एक बार स्क्रीनशॉट लेके ज़रूर रखें सभी लोग। तो ये जो सिक्स पिलर्स हैं डेटा डेमोक्रेसी के लिए बनाए गए हैं और इन्हीं चीज़ों के बेस पर डेटा डेमोक्रेसी टर्म्स को जो है वो डिफाइन किया जाता है। तो अब हम बात करते हैं कि what are the principles of data democracy. तो यहाँ पर बेसिकली सिक्स ब्लॉक्स हैं जिनको हम यहाँ पर आज डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यदि हम बात करें पहले पिलर की, तो the average end user can access information in any digital format. तो बेसिकली डेटा डेमोक्रेसी ये बोलती है कि देखिए डेटा डेमोक्रेसी टर्म को हम कैसे डिफाइन करेंगे, तो उसके लिए सिक्स ब्लॉक हैं, आप इसे ऐसा समझ सकते हैं। तो पहली चीज़ तो ये है कि डेटा डेमोक्रेसी के अकॉर्डिंग ये होना चाहिए कि कोई भी एंड यूज़र जो है वो अपने डेटा को डिजिटल फॉर्मेट में एक्सेस कर सके। दूसरी चीज़ ये बोल सकता है कि citizen of the country should be able to gather and analyse data और engage in self service without requiring any outside help. तो वो सभी लोग जो हैं अपने हेल्प को सेल्फ या खुद ही अपने डेटा को आ, देख पाएँ, खुद ही उस डेटा से इंगेज हो पाएँ और खुद ही इस डेटा को एनालाइज कर पाएँ बिना किसी तीसरे पर्सन की हेल्प के, दूसरे पर्सन की हेल्प के। दूसरी बार बात करेगी ये कि the individual private data needs to be protected on the line of general data protection regulation. तो जो हर एक व्यक्ति का डेटा है, हर एक इंडिविजुअल का डेटा है, it should be private and secure, मतलब किसी का भी डेटा बिना कंसेंट के कोई भी यूज़ ना कर पाए। इसके अलावा there is a need to ensure data quality and next one is the technologies that plays an important part in the empowering non-technical people in data democracy should be made accessible to them. मतलब जो नॉन टेक्निकल लोग हैं, वो जो टेक्निकली एनहांस नहीं हैं, वो भी अपने डेटा को यूज़ कर पाएँ, क्योंकि यहाँ पर हम बात कर रहे हैं डिजिटल फॉर्मेट की, और यदि नॉन टेक जो पर्सनस हैं तो उनको टेक्नोलॉजी ड्रिवन मेथड में काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है, तो उन्हें भी आपको प्रॉब्लम से बचाना और उनके लिए भी डेटा जो है वो प्रोवाइड कराना। तो बेसिकली यहाँ पर डेटा के यूज़ से लेके डेटा की एक्सेसिबिलिटी से लेके डेटा की सिक्योरिटी तक सारी टर्म्स जो हैं वो डेटा डेमोक्रेसी में इंक्लूड करी गई हैं, ठीक है।
आगे हम बात करते हैं कि why we need to protect our data and why we need new regulations for the protection of data. क्यों ज़रूरत है हमें डेटा को बचाने की और डेटा को बचाने के लिए नए नियम कानून की, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात करें, सबसे पहली चीज़ ये है भाई कि प्रोटेक्शन ऑफ डेटा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लियर, हम सभी को एक केस पता होना चाहिए 2017 का, दैट वाज द पुट्टास्वामी केस 2017 में हुआ था। और यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि भाई जो प्राइवेसी है डेटा की, that is the fundamental right. जी हाँ दोस्तों, 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने एक स्टेटमेंट दिया था पुट्टास्वामी केस में, और उन्होंने ये बोला था कि भाई जो प्राइवेसी है that is a fundamental right of a person, है ना। और इसने गवर्नमेंट को मजबूर किया भाई इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करने में कि भाई जो डेटा है, डेटा का प्रोटेक्शन के लिए न्यू लेजिस्लेशन बनाया जाए। आगे हम बात करते हैं जो डेटा है it is getting treated as a resource. ठीक है दोस्तों, जो डेटा है आपका अब उसको एज अ रिसोर्स ट्रीट किया जा रहा है। ठीक है, uh, बहुत सारे लोग इसका कमर्शलाइजेशन कर रहे हैं, इससे अपने मार्केट को बूस्ट कर रहे हैं, अपने बिजनेस को बूस्ट कर रहे हैं। तो it is overall considering as a resource. इसके अलावा बात करते हैं पोटेंशियल मार्केट ऑफ डेटा। तो हम सभी को पता है कि भाई ये जो ओवरऑल कंट्री है हमारी, इस कंट्री कंट्री की यदि हम बात करें तो सेकंड लार्जेस्ट पॉपुलेशन है वर्ल्ड में, और यहाँ पर अच्छा खासा जो एक डेटा बिजनेस है जो सेटअप किया जा सकता है। तो लोगों की नज़र भी यहाँ पर ज़्यादा है, हैकर्स की नज़र भी यहाँ पर ज़्यादा है और कंट्रीज़ की भी नज़र यहाँ पर ज़्यादा है, और जितनी भी डेटा थी कंपनीज़ है वो भी नज़र यहाँ पर खड़ा हुए हैं। सो दैट इस मार्केट को देखते हुए इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि भाई आप अच्छे एक्ट एंड रेगुलेशन लेकर आएँ। उसके अलावा हम बात करें uses of data without individual consent, तो ये एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जो कि सामने आ रही है अलग अलग कमर्शियल कंपनीज़ के द्वारा कि बिना कंसेंट के डेटा को यूज़ किया जा रहा है, तो दैट शुड बी लीगलाइज और इसको कंट्रोल पे करना चाहिए। तो ये कुछ बेसिक प्रॉब्लम्स हैं जिनको देखकर, जिनके लिए इट इज़ मस्ट कि आप डेटा प्रोटेक्शन एक्ट लेकर आएँ और कुछ नए रेगुलेशंस लेकर आएँ जिनसे कि आप चीज़ों को थोड़ा सा अपडेट रख सकें। अब वे फॉरवर्ड क्या है यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं, what is the way forward, मतलब आगे आप और क्या कर सकते हैं। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ आती है that is the leveraging contactless infrastructure. तो पहले नंबर तो आपको लेवरेज करना पड़ेगा कॉन्टैक्टलेस इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए। और यदि यहाँ पर हम बात करें तो बेसिकली कुछ चीज़ें निकल कर सामने आती हैं दैट कि जो बिल्डिंग ब्लॉक है scalable model to harvest mass data of the Indians rapidly expand their digital footprint, especially in the aftermath of the COVID-19. India can leverage the contactless behavior that is already in place. ठीक है दोस्तों, तो बेसिकली बात इंडिया किस लिए ज़्यादा हो रही है, क्योंकि भाई ये इंडिया जो है ये वर्ल्ड के लिए एक अच्छा खासा बड़ा मार्केट है और यहाँ पर सभी कंट्रीज़ की और कंपनीज़ की नज़र रहती है।
तो एक कॉन्टैक्टलेस सिस्टम बनाने की बात की जा रही है और कर सकते हैं, और कहीं ना कहीं कोविड नाइन्टीन में इस चीज़ को इम्प्लीमेंट होते हुए भी देखा गया है। इसके बाद हम बात करते हैं Aadhaar provided the idea of unique identification to over one billion people in India. तो यहाँ से आधार से ऑलरेडी हमें एक, एक कॉन्टैक्टलेस मेथड जो है वो पता चली। इसके अलावा unified payment system, unified payment interface जिसे हम यूपीआई भी बोलते हैं, तो ये कॉन्टैक्टलेस इंफ्रास्ट्रक्चर का एग्जांपल है जहाँ से आप डेटा को सेव कर सकते हो और कुछ आइडियाज़ लेकर चीज़ें इंप्लीमेंट कर सकते हैं। आगे बात करते हैं consent to use personal data, that is the very big issue, क्योंकि बिना कंसेंट के डेटा का यूज़ होना ये आजकल काफ़ी कॉमन हो रहा है और इसकी वजह से कई बार डेटा का बहुत बड़े लेवल पर मिसयूज़ भी होता है। तो यहाँ पर जो कंसेंट हो सके इसके लिए नई पॉलिसी बनानी पड़ेगी, क्योंकि डेटा प्राइवेसी यहाँ पर भंग होती है, ब्रेक होती है, और डेटा प्राइवेसी यदि ब्रेक होती है तो एक फंडामेंटल राइट का ये ब्रेक डाउन माना जाएगा। That is not good in a democratic country like India. ठीक है, तो ये एक डेटा डेमोक्रेसी का भी वायलेशन माना जाएगा। तो यहाँ पर इस कंटेक्स्ट में कुछ रिकमेंडेशन भी दिए गए थे जो कि जस्टिस बी एन श्री कृष्ण ने दिए थे, और उन्होंने कहा था कि भाई डेटा प्राइवेसी के लिए एक तरह से कॉन्स्टिट्यूशंस या मिनी कॉन्स्टिट्यूशन आप बना सकते हैं। इसके अलावा कुछ भी लॉ ऐसे बनाए जाने चाहिए जो कि डिजिटल थीफ जैसी चीज़ों को फ्यूचर में रोक सकें, ठीक है, और डेटा को प्रोटेक्ट कर सके और कंसेंट की जो है वो अहमियत आगे आ सके। तो दोस्तों अब यहाँ पर हम बेसिकली देख लेते हैं कि कंक्लूजन आपका क्या निकल कर आता है इस पूरे आर्टिकल के लिए। तो यदि हम कंक्लूजन की बात करें तो देखिए we are in the twenty first century की यदि हम बात करें जो कि एक डिजिटल एज और यहाँ पर डेटा डेमोक्रेसी जो ऑलरेडी इंक्लूड हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर बात यह आ रही है कि जब डेटा इतना इंपॉर्टेंट है तो डेटा को प्रोटेक्ट करना भी कहीं ना कहीं उतना ही इंपॉर्टेंट आप सभी के सामने निकल कर आता है। तो अब ये गवर्नमेंट की जो वर्ल्ड वाइड गवर्नमेंट है डिफरेंट कंट्रीज़ की, उन्हें अब चीज़ें इंश्योर करनी होंगी कि भाई जो डेटा डेमोक्रेसी है उसकी डिग्निटी को मेंटेन किया जा सके, डेटा प्रोटेक्शन न्यू लेजिस्लेचर बनाया जा सके, और उसके अलावा साथ साथ कुछ ऐसी चीज़ें भी लेकर आए, लोगों को अवेयर भी किया जाना चाहिए जिससे वो अपने डेटा की वैल्यू को खुद समझे, ठीक है। और ये जो मार्केट है इस मार्केट में डेटा की यूटिलाइजेशन को लीगलाइज किया जाए और एक प्रॉपर वे में विद कंसेंट डेटा जो है वो यूज़ हो सके, इसको लेवरेज भी दिया जाए। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा ये आज का आर्टिकल ख़त्म होता है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये जो सीरीज़ है काफ़ी पसंद आ रही होगी। अपने रिव्यू ज़रूर इस सीरीज़ को देते रहें। Thank you guys, thank you very much for your love, support and time.